हेलो बुल, स्वागत है आपका Future Bulls में। आज 14 फरवरी को allcargo logistics ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पब्लिश कर दिए हैं। जैसे कि हम आपको बता दें कि कंपनी ने मार्केट आवर में अपने रिजल्ट पब्लिश करे हैं, तो आप इसके शेयर प्राइस पे भी देखोगे तो रिजल्ट पब्लिश होने के बाद इसका शेयर 20% तक गिरते हुए देखने को मिला है। ऐसा क्यों हुआ है वो हम आगे जानेंगे, पर देखेंगे पहले कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजल्ट। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं कंसोलिडेटेड रिजल्ट की तरफ। सारे फिगर्स को रुपीज़ इन लैक्स में दिया गया, हम आपको रुपीज़ इन करोड़ में कन्वर्ट करके बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कंपनी की इनकम। तो इस क्वार्टर में जो कंपनी ने इनकम की है वो 4106 करोड़ की निकल के आई है। यही इनकम कंपनी ने पिछले क्वार्टर में 5100 करोड़ की की थी, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसकी इनकम अच्छी खासी गिरती हुई दिखाई दे रही है। ईयरली भी देखोगे तो कंपनी ने पिछले साल 5600 करोड़ की इनकम की थी, जो कि अब घटकर 4106 करोड़ की हो चुकी है। तो क्वार्टरली और ईयरली इसकी इनकम में अच्छी खासी गिरावट देखी जा रही है। एक्सपेंस की बात करें तो टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर का जो निकल के आया है वो 3960 करोड़ का है। यही एक्सपेंस कंपनी का पिछले क्वार्टर में 4080 करोड़ का था, 800 करोड़ का था, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक्सपेंस गिरता हुआ दिखाई दिया है क्योंकि इसके रेवेन्यू नहीं हुए इतने, तो उस वजह से एक्सपेंस भी कम होने बनते थे। ईयरली भी देखोगे तो कंपनी ने पिछले साल 5200 करोड़ का एक्सपेंस किया था, जो कि इस क्वार्टर में 3960 करोड़ का है। तो अब हम आ जाते हैं सीधा इसके प्रॉफिट की तरफ। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पे आने के बाद हमें यहाँ इसका प्रॉफिट दिख जाता है। तो इस क्वार्टर का प्रॉफिट निकल के आया है 124 करोड़ का। यही प्रॉफिट कंपनी ने पिछले क्वार्टर में एक सौ बानवे, वन नाइन्टी टू करोड़ का प्रॉफिट किया था, जो कि अब घटकर 124 करोड़ का हो चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसका प्रॉफिट भी गिरते हुए देखने को मिल रहा है। ईयरली देखोगे तो ईयरली भी कंपनी ने पिछले साल 323 करोड़ का प्रॉफिट किया था, जो कि अब घटकर आधे से भी कम हो चुका है, जो कि 124 करोड़ रुपए निकल के आया है। तो ईपीएस पे भी एक नज़र डालें तो ईपीएस भी इस क्वार्टर का जो निकल के आया है कंपनी का वो है 6.35 का। यही ईपीएस कंपनी का पिछले क्वार्टर में 8.61 का था और पिछले ईयर तो 13.858 का था। तो ईपीएस भी ईयरली आधा हो चुका है और क्वार्टरली भी थोड़ा बहुत नीचे जा चुका है। अब हम बात करते हैं कि कंपनी के रिजल्ट आए कैसे। तो रिजल्ट की बात करूँ पहले तो मैं जैसे कि आपको साफ-साफ दिख रहा है कंपनी के रिजल्ट थोड़े बहुत वीक दिखाई दे रहे हैं। ईयरली देखा जाए तो अच्छी खासी गिरावट देखी गई है, रेवेन्यू में भी, प्रॉफिट में भी और ईपीएस में भी। तो ऐसा क्यों हुआ, इसकी हम वजह बता दें कि कंपनी में तीन तरीके के वो है जो मिलके कंपनी चलाते हैं allcargo logistics को। तो अब ये फैसला निकल के आ रहा है कि उसमें से दो कंपनी उसमें डीमर्ज हो जाएगी हट के। ये सिर्फ allcargo logistics का एक प्योरली कंपनी बचेगी, जो कि एक बिज़नेस अच्छा है उसका। तो उनका जो दो ये कंपनीज हटेगी वो बहुत अच्छा होगा कंपनी के प्रॉफिट और रेवेन्यू के लिए उनका हटना। तो डीमर्ज की वजह से इसके रिज़ल्ट अभी थोड़े बहुत अनस्टेबल से दिखाई दिए हैं। डीमर्ज होने के बाद हो सकता है अगले क्वार्टर या उससे अगले क्वार्टर में इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे आएंगे, ऐसा कहा जा रहा है कंपनी के मैनेजमेंट में। तो इंडस्ट्री के हिसाब से देखें तो कंपनी के रिज़ल्ट बहुत अच्छे आए हैं। डिमांड में भी इसके कोई कमी नहीं पड़ी। लॉजिस्टिक सेक्टर में एक ही ऐसी कंपनी लगती है जो मुझे भी इन्वेस्टमेंट के बहुत अच्छी लगती है और यहाँ तक कि मैंने भी कुछ स्मॉल अमाउंट इसमें इन्वेस्ट कर रखा है। तो जैसे कि देखा जाए तो जब भी इन्वेस्ट इन्वेस्टर आप में से इसमें ट्वेंटी परसेंट Crash करते हुए जो स्टॉक को सुबह देखे होंगे तो मुझे लग रहा है कि बहुत सारे इसको सेल कर दिए होंगे और बहुत सारे पैनिक में आके भी सेल कर दिए होंगे। पर मैं ये बता दूं, कंपनी का बिजनेस बहुत बढ़िया है, आने वाले में ग्रोथ ट्रिगर भी इस पर बहुत सारी है। सरकार भी आपको पता है कि लॉजिस्टिक सेक्टर के लिए बहुत सारे प्लान्स ला रही है। इसमें अगर देखा जाए तो इसका जो बिजनेस जो डिसकंटिन्यू और कंटिन्यू बिजनेस था उसकी वजह से इसके रिज़ल्ट अभी इस क्वार्टर में ऐसे दिखाई दिए हैं। पर आने वाले क्वार्टर में भी हो सकता है थोड़े बहुत अनस्टेबल से रिज़ल्ट दिखाई दे, तो थोड़ा बहुत डी ग्रोथ या डाउन साइड दिख सकता है शेयर के प्राइस पे भी। तो इसकी वजह से आप पैनिक ना कीजिएगा। मेरी सलाह सिर्फ यही रहेगी कि आप इसको बाय ऑन डिप ज़रूर खरीदीजिएगा अगर शेयर अच्छे प्राइस पे मिल रहा हो तो। रिज़ल्ट के हिसाब से मैंने बता ही दिया कि रिज़ल्ट कैसे लगे, डरने की वैसी कोई बात नहीं है। कंपनी आज 20% गिरी है तो ये डीमर्ज होने के बाद एक दिन 20% भागेगी भी ज़रूर। तो चलिए मिलेंगे अगले रिज़ल्ट में, अगले वीडियो में। और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें अगर आपको पसंद आती है तो। तो चलिए मिलेंगे, बाय।